अर्पिता आर्या, सुबह से आप खूब मज़ेदार तरीके से बात कर रही हैं, वहाँ पर मौजूद वोटर से, जोश भी खूब दिख रहा है, सहीद अंसारी की तो लाइन ही नहीं खत्म हो रही है, क्या हम मानें कि इस बार आरपार की लड़ाई अगर ये तमाम के लिए के साथ आज आगे बढ़ रही है। का मुद्दा लेकर वो कह रहे हैं, हम उतरे हैं, और वो सोच रहे हैं कि कुछ अलग करेंगे वो अपने एक मत्दान से, लेकिन वाकई एक एक मत्दान जो है, वो भारत की किसमत बदलेगा, और आज ये तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं, यहाँ पर वो उम्र, यानि जब बहुत सारी महिलाओं से मैंने बात की, बुजर्गों से बात की, जो चल भी ठीक से नहीं पा रहे हैं, लेकिन वो इस बात के एहमियत समझ रहे हैं, कि उनका एक वोट कितनी एहमियत रखता है, कुछ लोग है, सर, आप क्या सोच कर आए हैं, मत्दान करने, रोजगार के लि मैंगाय का मुद्दा, आपके लिए, मैंगाय और रोजगार दोनों, आपके लिए, आपके लिए, सर, क्या मुद्दे सोच के आए हैं, यह ईह सालेंड वोटर थे, जो कुछ बोलते नहीं है, लेकिन असर इनका भी जबर्दस्त होता है, लेकिन हा, जहां मैं अंदर यहां लोगों से मैंने बात की लोगों का कहना है कि जहां वोट डाल रहा है वाद लाइटिंग थोड़ी कम है दिख नहीं रहा है इस तरीकी के दिक्कते लोग जो निकले हैं बाहर ऐसी दिक्कते हो रही है आप वोट करके आए आपको दिक्कत हो रही थी तो आपने बोला किसी को इसमें नहीं है तो दिख नहीं रहा बिल्कुल थोड़ा बाद दिख रहा है थोड़ा बाद नहीं दिख रहा है उसको नहीं दिखेगा तो ये चल गए अच्छा चल रहा है तो यहां पर ही बोल रहे हैं कुछ दिक्कत पर नहीं है तो फोड़ी सी प्राब्लम इनके सामने हो रही है जो स्रीप आई थी वो मैंने सारी बाट दी अंधेरा कह रहा है कि दिखनी रहा है अंदर तो यह देखिए मैं कहा रहा हूं कि वहां पर लाइट की वेवस्ता जो है वहां होनी चाहिए था जहां पर लोग देखें मतलब जिन थाबड़ी से जो जो है अंदर उेखें मतलब जी से बाट जो है पर रहा है को मतलब जुए इसको वी जो है अंदर फिर जू जो है तो यह जो है तो